निकल ब्रास से बना पाँच रुपए का एक ऐसा सिक्का जो आज से एक साल पहले भी 25-30 रुपए में बिकता था, लेकिन आज अचानक से स्कैस कैटेगरी के स्केल में काफ़ी ऊपर की तरफ आ गया है और इसका जो प्राइस है वो भी बहुत हाई है आज की डेट में। डिटेल्स में जानेंगे यूएनसी में प्राइस क्या है, सबसे पहले सिक्का कौन सा है, उसके बाद यूएनसी में प्राइस क्या है, extra fine, very fine, fine condition में प्राइस क्या है, coin book में क्या प्राइस दिया गया है, मिंटेज कितना है, आपको कलेक्शन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर कलेक्शन करेंगे तो अभी जो प्राइस है उस प्राइस में करना चाहिए या फिर थोड़ा सा प्राइस नीचे आएगा या फिर ऊपर जाएगा, पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। बस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए, यही मेरा रिक्वेस्ट है। पिछले वीडियो का लिंक या फिर नोटिफिकेशन अगर अभी भी आपने नहीं देखा है या फिर आप तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा है तो आज के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं लिंक पिन कर दूंगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस वीडियो का लिंक ब्लू कलर में होगा, उस लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को आप डायरेक्ट देख सकते हैं, कहीं पर सर्च करने की और ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। आइए शुरू करते हैं। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल Numispage. तो पाँच रुपये का ये कॉमेमोरेटिव सिक्का मिंट किया गया था 2011 में, 2011 में, लेकिन सर्कुलेशन में लाया गया था 2013 में, 2013 में। और इस सिक्के का जो थीम है वो है 125वीं birth anniversary of Madan Mohan Malviya, 1851 से 2011, दो डेट है, तो जिन्हें पता नहीं है वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है उनके लिए। और वो है देखिए ये जो पोर्ट्रेट है, पोर्ट्रेट के नीचे देखिए 1861 से 2011 जो 150 वर्ष 150 इयर्स होता है। सिंपल डिज़ाइन है मदन, मदन मोहन मालवीय जी के जो फुल फेस पोर्ट्रेट है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। मेटल है निकल ब्रास, वेट है 6 ग्राम और जो डायमीटर है वो है तेईस एम एम, मतलब 23 एम एम। निकल ब्रास वाला जो सिक्का आता है वो मैक्सिमम 6 ग्राम वजन और 23 एम एम वाला सिक्का आता है। भारत के चारों ही मिंट से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। बॉम्बे मिंट से दो अलग-अलग मिंट मार्क आपको देखने को मिलेगा। एक है डायमंड मिंट मार्क जो बॉम्बे मिंट का मिंट मार्क होता है, और एक है m mint mark जो बॉम्बे मिंट का ही या फिर मुंबई मिंट का ही प्रूफ सेट में आता है, प्रूफ Coin में देखने को मिलता है। तो वही m mint mark जो नॉर्मल जो सर्कुलेशन Coin है उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है बहुत कीमती है, क्योंकि पैकेट मिलता है m mint mark का, लेकिन हाँ आज की डेट में कीमती है और स्केच कैटेगरी के स्केल में थोड़ा सा ऊपर की तरफ है, लेकिन उतना भी खास नहीं है।
क्योंकि एम मिंट मार्क वाला मदन मोहन मालवीय जी के ये जो थीम पे सिक्का है इसका पैकेट मिलता है। अब दोस्तों लेकिन इसमें से एक जो मिंट है वो सबसे कीमत में सबसे ऊपर की तरफ चला गया है, वो है हैदराबाद मिंट। लेकिन अगर आप इसी साल का coin book देखेंगे, जो राइटर्स होते हैं coin book लिखते हैं उनका अगर आप देखेंगे तो प्राइस आप देखेंगे हैदराबाद मिंट का तीस रुपये, दूसरा कोई coin book राइटर है उनका आप देखेंगे पचास रुपये, तो ऐसा तीस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, तो एक साल पहले का है ये। लेकिन आज ये देख सकते हैं आप, ये एकदम नीचे देखिए, यहाँ पर हैदराबाद मिंट का ये देखिए, यहाँ पर देखिए एक स्टार आप देख रहे हैं, ये है हैदराबाद मिंट का स्टार मिंट मार्क। और ये जो सिक्का है ये मेरे एक दोस्त को मिला है सर्कुलेशन से, वो भी कलेक्टर है, सिक्का सेल भी करते हैं, तो उन्हें मिला है ये सिक्का। तो मैंने उनसे पूछा कि आप मुझे दीजिए, मुझे अपने दोस्तों को बताना है इस सिक्के के बारे में, क्योंकि दोस्तों वो या तो अपने कलेक्शन में रखेंगे या फिर इसके बाद वो सेल कर देंगे, बेच देंगे। दिसंबर में coin exhibition भी आ रहा है। तो दोस्तों आपको भी ये सिक्का जनरल सर्कुलेशन में आज की डेट में मिल सकता है। देखिए मुझे नहीं मिला है तो फिर क्या है, मेरे दोस्त को मिला है तो आपको भी मिल सकता है। ऐसा नहीं है आप में से जो जो ये इस वीडियो को देख रहे हैं सबको मिलेगा, ऐसा नहीं है। लेकिन थोड़ा सा अगर नज़र रखेंगे तो आपको भी ये सिक्का मिल सकता है सर्कुलेशन से। सबसे पहले coin book से थोड़ा सा एक झलक देख लेते हैं, उसके बाद बाकी जो डिटेल्स है वो मैं आपसे शेयर करूंगा। तो अगर आप coin book देखेंगे, देखिए रिवर साइड ओवर साइड का फोटो, यहाँ पर देखिए एम मिंट मार्क का फोटो और यहाँ पर देखिए डायमंड मिंट मार्क का। अब देखिए 2012 लेकिन एक्चुअल में 2011 है। यहाँ पर मिंटेज आप देख सकते हैं, देखिए मुंबई मिंट का मिंटेज कितना है, कोलकाता मिंट का मिंटेज कितना है, हैदराबाद मिंट का मिंटेज कितना है, नोएडा मिंट का मिंटेज कितना है। यहाँ पर प्राइस देखिए आप, ये इसी साल का है 2022, 2023 का coin book है। देखिए मुंबई मिंट पंद्रह रुपये यूएनसी कंडीशन में। अच्छा मुंबई मिंट देखिए एम मिंट मार्क का मिंटेज नहीं दिया गया है, क्योंकि ऐसे जो एरर सिक्के होते हैं एक्चुअल में एरर जो है एम मिंट मार्क जो है ये एक एरर है, तो ऐसे एरर का मिंटेज पता करना काफ़ी मुश्किल होता है और आरटीआई से मिलना भी काफ़ी मुश्किल है, बताते भी नहीं है दोस्तों, क्योंकि किसी को ये पता नहीं होता, तो इसीलिए मिंटेज नहीं दिया गया है। तो उसका प्राइस देखिए स्कैश कैटेगरी में है आज की डेट में सौ रुपये, कोलकाता मिंट पच्चीस रुपये, हैदराबाद मिंट पच्चीस रुपये और नोएडा मिंट पच्चीस रुपये। यहाँ पर एक और बात नोटिस कीजिए आप, देखिए मुंबई मिंट का जो मिंटेज है वो सबसे ज़्यादा है, तो उस हिसाब से प्राइस कम है। लेकिन यहाँ पर देखिए कोलकाता 50 लैक्स, हैदराबाद मिंट देखिए 53 लैक्स, नोएडा मिंट 49 लैक्स। मतलब नोएडा मिंट का कीमत हैदराबाद मिंट से या फिर कोलकाता मिंट से ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि इसका मिंटेज कम है। लेकिन आज की डेट में बात ऐसा नहीं है। आज की डेट में सबसे ज़्यादा जो कीमती है वो है हैदराबाद मिंट, और ये एम मिंट मार्क से भी ज़्यादा कीमती हो गया है आज की डेट में। तो अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप यहाँ से एक स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए ताकि बाद में आपको और भी आसानी हो। तो आइए आप जानते हैं ग्राउंड प्राइस ये चारों ही मिंट का, Mumbai diamond mint mark, Mumbai M mint mark, Kolkata mint, Hyderabad Noida mint का प्राइस आज की डेट में क्या है। बॉम्बे मिंट का एम मिंट मार्क और हैदराबाद मिंट को छोड़ के बाकी जो बॉम्बे मिंट का डायमंड मिंट मार्क, कोलकाता और नोएडा यूएनसी कंडीशन में आज की डेट में प्राइस है, ध्यान रखिए यूएनसी कंडीशन में आज की डेट में प्राइस है पचास रुपये से सत्तर रुपये के बीच में। कोलकाता मिंट का प्राइस थोड़ा सा कम है, बाकी नोएडा मिंट सत्तर रुपये यूएनसी में। और ये जो मैंने बताया बाकी mint, Bombay mint, diamond mint पर का, कैलकाटा मिंट और नोएडा मिंट का, अगर यूएनसी के अलावा आपके पास extra fine, very fine, fine condition में है तो दोस्तों सेल होना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि आज की डेट में ये तीनों मिंट कॉमन कैटेगरी में आता है। स्क्रैच तो लिखा हुआ है लेकिन एक्चुअल में नहीं है, कॉमन कैटेगरी में आता है और यूएनसी में ही कलेक्टर्स बाई करना पसंद करते हैं। लेकिन हैदराबाद मिंट, जैसे कि मैंने कहा, स्क्रैच कैटेगरी के स्केल में काफ़ी ऊपर चला गया है और ये एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में है, तो इसका value है। बाकी जो एम मिंट मार्क है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो आज की डेट में हैदराबाद मिंट मदन मोहन मालवीय के थीम पे जो पाँच रुपये का सिक्का है उसका प्राइस है यूएनसी कंडीशन में छः सौ रुपये के आसपास, यूएनसी कंडीशन में। अगर एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में है तो दो सौ से ढाई सौ रुपये, अगर very fine, very fine plus condition में है तो सत्तर से अस्सी रुपये, सौ रुपये में भी बिक सकता है। और अगर फाइन कंडीशन में है तो बीस से तीस रुपये। हैदराबाद मिंट की बात मैं कर रहा हूँ। फाइन कंडीशन मतलब एकदम घिसा पीटा कंडीशन, जो ये समझ में नहीं आ रहा है, इस फेस जो है वो समझ में नहीं आ रहा है, आ रहा है, यहाँ पर से स्क्रैचेस आ गया है, तो ऐसा अगर कंडीशन है तो बीस तीस रुपये या फिर पैंतीस रुपये, फोर्टी रुपीज़ आपको मिल सकता है। डिपेंड करता है फाइन कंडीशन में जो उसका बायर आपको कैसा मिलता है। बायर को अगर यूएनसी पसंद है वो तो फाइन कंडीशन नहीं लेंगे ना, और अगर बायर का जो बजट है वो थोड़ा सा कम है तो वो यूएनसी नहीं लेंगे, फाइन कंडीशन लेंगे, तो उस हिसाब से बार्गेनिंग होता है। तो दोस्तों ये हो गया।
एम मिंट मार्क जो है वो आज की डेट में लगभग दो सौ रुपये के आसपास प्राइस है यूएनसी में। और एम मिंट मार्क मैंने ज़्यादातर देखा है यूएनसी में ही मिलता है। हाँ, सर्कुलेशन में भी मिलता है, लेकिन वो घिसा पीटा होता है और उसका प्राइस जो है वो वैसा ही होगा, बीस तीस रुपये पचास रुपये के आसपास सर्कुलेशन में अगर मिलता है तो घिसा पीटा अगर है, लेकिन अगर यूएनसी में है तो दो सौ रुपये के आसपास आपको मिलेगा। एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, M mint mark packet, M mint mark का पैकेट ये इस सिक्के का मुझे मिला था बारह सौ, माफ़ कीजिए, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, मतलब साढ़े बारह हज़ार रुपये में मिला था आज से आठ नौ महीने पहले, इसी साल मतलब 2023 में। तो मैंने उस समय नहीं लिया था। अब देखिए, मैं आपको तो बताता हूँ, लेकिन कभी-कभी जो हमें भी ये गलती हो जाता है, मैं ये दिल से मानता हूँ। तो उस समय मैंने नहीं लिया था। क्यों नहीं लिया था? क्योंकि मैंने ये सोचा था जिस सिक्के का, म्यूल सिक्के का, मतलब एम मिंट मार्क मतलब म्यूल हो गया है प्रूफ Coin का डाई, तो जिस सिक्के का पैकेट मिलता है mule coin का, तो वो और कितना ऊपर जाएगा या फिर जाने में या फिर कीमत बढ़ने में बहुत वक्त लगेगा, तो इस हिसाब से मैंने नहीं लिया था। लेकिन आज ऊपर गया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैंने उस सिक्के को नहीं लिया है तो दूसरा कोई भी सिक्का नहीं लिया है। आप जानते हैं, आप अनबॉक्सिंग देखिए, अनबॉक्सिंग वीडियो है प्लेलिस्ट में, आप चेक कर सकते हैं, आपको अच्छा लगेगा। एक्चुअल में होता क्या है, एक एक कलेक्टर अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से सिक्के कलेक्ट करते हैं। सभी सिक्के कलेक्ट करना पॉसिबल किसी के लिए ये पॉसिबल नहीं है। एक तो पैसे का भी मामला है और दूसरा जो बात है वो है दोस्तों, वो इंटरेस्ट भी नहीं रहता है। तो अगर आपके पास मदन मोहन मालवीय वाला सिक्का है, चाहे वो कोई भी सिक्का हो, बॉम्बे हो डायमंड मिंट मार्क का, बॉम्बे हो एम मिंट मार्क का, कैलकाटा हो, हैदराबाद हो या फिर नोएडा हो, अगर आपके कलेक्शन में है तो मुझसे शेयर ज़रूर कीजिए। आप शेयर करते हैं बहुत ही अच्छा लगता है। Numispage टीम को अगर आप सपोर्ट करते हैं, कुछ कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, कुछ डोनेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं जी पे का नंबर मैं दे रहा हूँ, आप डोनेट कर सकते हैं आप अपने मर्जी के हिसाब से। अगर कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कर सकते हैं इस मेल आईडी पर contact at the rate Numispage dot in. अगर आप मुझसे कोई भी सिक्का खरीदना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए तो इस नंबर को आप सेव करके रखिए, बहुत ही जल्द इस नंबर पे ही व्हाट्सअप आएगा, तो सेव करके रखिए या फिर मुझे आप टेक्स्ट भी कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।